नमस्कार दोस्तों, मैं Rajnish आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने favourite YouTube channel quick IQ study में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे mahatvpurn diwas के बारे में। देखिए, mahatvpurn diwas से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है, विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, या फिर राष्ट्रीय एकता दिवस क्या कब मनाया जाता है, इसी तरह के क्वेश्चन जितने भी बनते हैं आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन इसमें हम आपको करवाएंगे आपके एग्जाम्स में आने की बहुत ज़्यादा चांस रखती है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है। देखिए, इसमें भी आपको चार ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, और हम दो से तीन सेकेंड आपको सोचने के लिए देंगे, फिर इसका हम राइट आंसर बताएंगे। तो चलिए टाइम स्टार्ट होता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है तो आपका सही है, बारह जनवरी। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो बारह जनवरी को मनाया जाता है। Option number A is right answer. Next question देखते हैं कि विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही है, विश्व युवा दिवस बारह अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शहीद दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका सही है, तीस जनवरी को। शहीद दिवस तीस जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही होगा, विश्व कैंसर दिवस चार अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही होगा, अट्ठाईस फरवरी। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका सही होगा, नौ जनवरी को। प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है तो आपका सही होगा, आठ मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आपका सही होगा, बाईस अप्रैल को। विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मजदूर दिवस कब मनाया जाता है।
अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका सही होगा, एक मई को। मजदूर दिवस एक मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है तो आपका सही होगा, इकतीस अक्टूबर को। राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही होगा, बीस अगस्त को। सद्भावना दिवस बीस अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ में कि विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए चुना है अट्ठारह अप्रैल तो आपका सही होगा, विश्व विरासत दिवस अठारह अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका सही होगा, पाँच जून को। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आपका सही होगा, ग्यारह जुलाई को। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही होगा, पाँच सितंबर को। शिक्षक दिवस पाँच सितंबर को मनाया जाता है। देखिए ये क्वेश्चन ऐसे भी सिंपल था क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स जानते होंगे, लेकिन फिर भी हमें लगा कि कुछ अगर नहीं जानते हैं स्टूडेंट उनको बताना ज़रूरी है। तो चलिए, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच सितंबर को। Option number C is right answer. Next question है, विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट किया है तो आपका सही हो जाएगा, आठ सितंबर को। विश्व साक्षरता दिवस आठ सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना है तो आपका सही होगा, इकतीस मई को। तंबाकू निषेध दिवस इकतीस मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी चुना है तो आपका सही होगा, सात अप्रैल को। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका सही होगा, बाईस मार्च को। विश्व जल दिवस बाईस मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है?
तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट किया है तो आपका सही होगा। जितने भी student option number A select कर रहे हैं उनका सही है। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। देखिए साथियों, एक चीज़ यहाँ हम आप आपको और बता देते हैं कि अगर कोई भी वीडियो में या फिर कोई भी क्वेश्चन में अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम, जो इसका आईडी है Rajnish Kumar quick I Q, जो बगल में आपका फ़ोटो दिख रहा है प्रोफाइल में, ये आपका होगा, आप इस पर कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप इसको इंस्टाग्राम से ज्वाइन कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। साथ में quick I Q study official channel को भी आप फॉलो कीजिएगा। देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम वहाँ भी आपको इसका प्रोवाइड करते रहते हैं या फिर क्यूज सीरीज़ के द्वारा वहाँ भी आपको बता दिए जाते हैं। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, जो कि Quick IQstudy के नाम से आपको मिल जाएगा। फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, क्विक I Q I D से आपका ग्रुप भी बना दिया गया है और पेज भी बना दिया गया है, आप वहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर उसको भी वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका एक और आईडी आपको बता देते हैं कि Rajnish Kumar quick I Q, जो आपका फेसबुक पर भी आपको मिल जाएगा। तो अगर आप हमसे भी संपर्क करना चाहते हैं तो आप जितने भी इसमें हम आपको यूज़र्स आईडी बताए हैं, आप यहाँ सोशल मीडिया के द्वारा आप जुड़ सकते हैं, जिससे आपको कोई भी परेशानी ना हो, आप डायरेक्ट हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर बी सिलेक्ट किया है तो आपका सही होगा, दस दिसंबर को। मानव अधिकार दिवस दस दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसान दिवस कब मनाया जाता है? फार्मर डे, अगर इंग्लिश में इसको बोलें तो फार्मर डे कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट किया है तो आपका सही हो जाएगा, तेईस दिसंबर को। किसान दिवस तेईस दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल दिवस कब मनाया जाता है? बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए सिलेक्ट किया है तो आपका सही होगा, चौदह नवंबर को। बाल दिवस चौदह नवंबर को मनाया जाता है। देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू के संदर्भ में ये बाल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट किया है तो आपका सही होगा, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इक्कीस जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर डी सिलेक्ट किया है तो आपका सही हो जाएगा, चौदह नवंबर को। विश्व मधुमेह दिवस चौदह नवंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन होगा कि विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है?
तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए सेलेक्ट किया है तो आपका सही होगा, पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस पंद्रह मार्च को मनाया जाता है। देखिए साथियों, इस वीडियो में क्वेश्चन पच्चीस हम लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पच्चीस क्वेश्चन करवाएंगे, जिससे कि आपका टोटल जितने भी mahatvpurn diwas के क्वेश्चन आते हैं आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, वीडियो लंबा होने के कारण हम क्वेश्चन को यहीं तक रखते हैं। ठीक है, अगले पार्ट्स में हम आपको 25 क्वेश्चन और करवा देंगे, जिससे कि आपका टोटल कंप्लीट हो जाएगा। तो तब तक के लिए इतना ही क्वेश्चन रखते हैं। और जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस चैनल के द्वारा कुछ सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप जितने भी सोशल मीडिया का लिंक हम आपको बताए हैं आप वहां से भी जुड़ सकते हैं। और इसका लिंक आपको, अगर आप इसका लिंक चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, सबसे लास्ट में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहां से उसे फॉलो कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, ठीक है, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा, ताकि आपको जितने भी दोस्त हैं वो भी इससे फ़ायदा ले सके, वो भी इसे सीख सकें। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।